सुरामेरमज्जपम्मदट्ठानं वेरमणि सिक्खापदं समादियामि। सुरामेरमज्जपम्मदट्ठानं वेरमणि सिक्खापदं समादियामि।
दिसंबर 2021 आने वाला है और पिछले दो साल से
सुरामेरमज्जपम्मदट्ठानं वेरमणि सिक्खापदं।
कुछ लोगों के राष्ट्रीय अधिवेशन, राष्ट्रीय सम्मेलन, नेशनल कन्वेंशन या पूरे देश का कोई सामूहिक इकट्ठा होने का कोई बड़ा कार्यक्रम नहीं हुआ। कुछ समूह, कुछ लोगों के ग्रुप्स का। इनको संगठन कहना तो बेकार की बात होगी, क्योंकि ये सभी टुकड़ों में बटे हुए छोटे-छोटे ग्रुप्स हैं। तो ये क्या करते हैं, इसको थोड़ा समझ लीजिए। ये अपनी एक परंपरा बना चुके हैं, यानी ये खुद जो परंपराओं को तोड़ने का काम करते हैं, इन्होंने खुद एक परंपरा बना ली है। अगस्त में, जुलाई में, बरसात के महीने में ये लोग एक जगह तय करते हैं। कुछ थोड़े से लोग, दो चार लोग, उस जगह को इस हिसाब से तय करते हैं कि लोगों के घूमने का, मनोरंजन का कार्यक्रम हो जाए और वहाँ ये लोग इकट्ठे होकर आपस में विचार विमर्श कर सकें, जिसको अधिवेशन का नाम देते हैं। तो जगह फिक्स होने के बाद में इनका वहाँ का एक आध लोकल आदमी वहाँ के पुलिस स्टेशन में, वहाँ के एडमिनिस्ट्रेशन में एक अपने ग्रुप के नाम पर वहाँ एप्लीकेशन देता है। वहाँ एक जगह हायर करते हैं, खुली जगह लेते हैं या बंद लेते हैं। फिर वहाँ लाखों रुपया टेंट में खर्च होता है, टेंट वाला किया जाता है। जगह तय होने के बाद में अब पैसा इकट्ठा करना होता है। तो पैसा इकट्ठा करने के लिए जो उस समूह के पेटेंट लोग हैं, जो उस समूह के भक्त लोग हैं, वो भक्त लोग जिनको कार्यकर्ता कहा जाता है, सम्मान से कार्यकर्ता है, सम्मानित नाम कार्यकर्ता है और हमारे लिए तो भक्त है। तो वो लोग जगह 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 लोगों को पकाते हैं, समझाते हैं। बड़ा टाइम लगता है, एक एक व्यक्ति तीन तीन चार चार बार विजिट करता है और कहता है कि देखो सम्मेलन में चलो, आप अधिवेशन में चलो और घूमने के हिसाब से चलो। एलटीसी तो मिलती है ना तुमको, सरकारी कर्मचारी हो तो एलटीसी ले लेना, तुम्हारा एलटीसी का पैसा मिल जाएगा, घूमना हो जाएगा और वहाँ तुम्हारा रहना खाना बड़ा सस्ता हो जाएगा और थोड़ा सा अधिवेशन में बैठ के सीख लेना। ये उसको कहा जाता है। नया व्यक्ति ये सोचकर कि एलटीसी का पैसा भी मिलेगा और बच्चों का घूमना फिरना भी हो जाएगा और दिसंबर के लास्ट में छुट्टियां बहुत बाकी हैं, छुट्टियां पड़ती भी हैं तो छुट्टियां लेनी भी नहीं पड़ेंगी, तो सारे काम हो जाएंगे और अधिवेशन का अधिवेशन हो जाएगा। तो अधिवेशन में वो खुद उनके रिजर्वेशन कराते हैं।
और रिजर्वेशन करा करा कर ये तय करते हैं कि कितने लोग आ रहे हैं। वहाँ बाकायदा टेंट में बहुत पैसा खर्च होता है। खाने का रफ एक इंतज़ाम होता है। रफ का मतलब है कि बड़े बड़े जो भगोने हैं, डेगची हैं, उनमें खाना बनता है। कोई साफ़ सफाई का ज़्यादा ध्यान नहीं रह पाता क्योंकि पैसा कम खर्च होता है तो स्टैंडर्ड मेंटेन नहीं हो पाता। मगर चूंकि आग पर पकता है इसलिए हाइजीन होता है, कोई दिक्कत ऐसी बात होती नहीं है। सोने के लिए मोस्टली वहाँ टेंटों में छोटे छोटे से कमरे बन जाते हैं, नीचे फूस पड़ जाता है, ऊपर से दरियाँ पड़ जाती हैं या गद्दे वद्दे होते हैं और लोग अपने रजाई कंबल लेके जाते हैं, दिन काट लेते हैं। माहौल बड़ा अच्छा रहता है क्योंकि लोग वहाँ आते हैं तो एक पारिवारिक माहौल सा हो जाता है, एक सम्मेलन जैसा होता है, मिलना जुलना हो जाता है। अच्छा है, होना चाहिए क्योंकि बुद्ध के समय तो सात दिन में एक बार सन्निपात बहुल होता था, सम्मेलन होता था, हर हफ्ते लोग मिलते थे और ऐसा ही सम्मेलन लगातार होता रहे तो सारे के सारे लोग मिल जाएंगे। मगर नुकसान क्या है इससे वो देख लीजिए। दरअसल सभी लोग 1978 के बाद जब BAMCEF बनाया था साहब काशीराम ने, उसके बाद में उसी ट्रेंड में फंसे हुए हैं। कोई पैंतीसवां अधिवेशन करता है, कोई अड़तीसवां, कोई चालीसवां, कोई बयालीसवां। और साहब काशीराम के आंखों के सामने ही इसके कई टुकड़े हो गए और फिर बाद में बहुत सारे टुकड़े उसके हुए और सभी टुकड़ों का एक रटा रटाया घिसा घिसाया पैटर्न है जो फिक्स है। साल में एक बार अधिवेशन करना है राष्ट्रीय और एक एक स्टेट लेवल का करना है, चाहे स्टेट में कितने भी लोग हैं या जिला स्तरीय छोटे छोटे से करने हैं, ये उनका कार्य करने का तरीका है। नॉन एजिटेशनल, नॉन रिलीजियस। ना तो वो बुद्ध धर्म की बात करेंगे क्योंकि वो BAMCEF का एक पैटर्न फिक्स है, चाहे बेशक बाबा साहब ने ये कहा है कि आपको प्रबुद्ध भारत बनाना है, चाहे बेशक बाबा साहब का आदेश है कि आपको धम्म में जाना है, मगर बाबा साहब की आधी बात मानी जाएगी। नॉन रिलीजियस है क्योंकि धम्म को रिलीजन मानते हैं और नॉन एजिटेशनल है, चाहे कुछ भी हो जाए मगर एजिटेशनल नहीं करेंगे। इन्फॉर्मेटरी है, यानी कि आपको अधिवेशन में सिर्फ इन्फॉर्मेशन मिलेगी, तो इन्फॉर्मेशन देने का काम करते हैं। सच्चे लोग हैं इसलिए बता देते हैं कि हम ये काम करेंगे। पहले तो नॉन पॉलिटिकल भी था, अभी तो सभी ने अपनी अपनी पॉलिटिकल विंग भी बना ली है और कुछ कुछ रिलीजियस भी हो गए हैं। कुछ ने धम्म का भी इंटरनेशनल अच्छा चलता है क्योंकि इंटरनेशनल पैसा अच्छा आता है तो वो भी काम शुरू कर दिया है। और एजुकेशनल की ब्रांच भी बन गई है, यानी कि सबने सब सामान रखा हुआ है, मगर दिक्कत कहाँ है बड़ी। दिल्ली जैसे शहर के अंदर सपोज जैसे माना जैसे सौ लोग हैं जो मिशनरी हैं और सौ लोग इन राष्ट्रीय अधिवेशन में बाहर जाएंगे, तो सौ के सौ लोग एक राष्ट्रीय अधिवेशन में नहीं जाएंगे। वो जो चालीस टुकड़े हो गए हैं 1978 के BAMCEF के, जो अलग अलग नामों से हैं, जो एक ही तरह का काम करते हैं, सभी कैडर लेते हैं, सभी प्रशिक्षण देते हैं, सभी साहब काशीराम को अपना आदर्श मानते हैं और उन्हीं के तरीके से करते हैं, वही पुराना घिसा पिटा तरीका है। तो वो लोग इन सौ लोगों में से अलग अलग लोगों को पटाते हैं और पकाते हैं। तो दिल्ली में मान लो जैसे सौ लोग हैं जो अच्छे लोग हैं, तो सौ लोग बीस जगह बढ़ जाएंगे, कहीं दो, कहीं पाँच, कहीं सात, कहीं दस, जैसे जिसकी क्षमता, जैसे जिसका भक्त लोगों को पटा ले और अपने साथ ले जाए। भक्त जितना तेजी से काम करता है, जितने ज़्यादा लोगों को लेके जाता है, वो उतने आप को उतना ही अपने आप को कामयाब मानता है। उसको कामयाबी का खिताब बाकी भक्त देते हैं, बाकी लोग देते हैं। मगर नुकसान कहाँ हो रहा है? एक ही आइडियोलॉजी, एक ही तरीका, एक ही तरह की छुट्टी, एक ही विचार, वही पुराना घिसा पिटा तरीका, और आपने इन सौ लोगों के टुकड़े कर दिए, यानी इनको अलग अलग ले गए और अलग अलग ले जाकर अपने बाड़ों में बंद कर दिया, अपने संगठनों में बंद कर दिया और ये कह दिया कि इसी संगठन में आपने रहना है, यही संगठन सबसे अच्छा है। तो आप लड़ किससे रहे हैं और लड़वा किससे रहे हैं? दरअसल आप जिसका नाम लेते हैं कि इससे लड़ना है, वहां तक तो आप कभी जिंदगी में पहुंच ही नहीं सकते। आप तो लोगों के हजारों टुकड़ों में बदल रहे हैं। वो तो पहले ही जाति के टुकड़ों से परेशान हैं। बाबा साहब ने जातियां खत्म की थी, आपने फिर खोल दी, और अब ऊपर से संगठनों के टुकड़े हैं। और कोई भी संगठन का पदाधिकारी जो भक्त बना घूम रहा है या जो उसका आका है, ये मानने को तैयार नहीं है। वो कहता है कि जितने लोग काम करते सब अच्छा है। भाई सारे लोग काम करेंगे, अच्छा तब है जब सारे एक साथ करेंगे। सौ लोग अगर दिल्ली से जाने हैं, सौ परिवार अगर दिल्ली से बाहर जाने हैं या दिल्ली में अधिवेशन लगा है, तो दुनिया का कौन सा ऐसा व्यक्ति है जो इस बात को सही कहेगा कि सौ परिवार बीस जगह जाएं और अलग अलग जाएं? और दुनिया का कौन सा ऐसा व्यक्ति है जो ये कहेगा कि अगर ये सौ के सौ परिवार एक जगह जाएं तब बात अच्छी है, इसको कौन मना करेगा? इसलिए जो भक्त हैं, जिनको कार्यकर्ता कह के सम्मानित किया जाता है, वो जागृत नहीं है, वो जागे हुए नहीं है और ना ही वो आपको जगा रहे हैं। वो दरअसल भक्त हो चुके हैं और भक्तों का कोई अपना सेंस या अपना सेंस ऑफ ह्यूमर या अपनी कोई समझ नहीं होती। जो उनका आका जो उनको कहता है वैसा वो मानते हैं। और आका बड़ा समझदार है, आका बेवकूफ़ नहीं है। आका इस इंतजार में है कि थोड़ी और मुसीबत आए, थोड़ा सा और ये लोग दब जाएं, मर जाएं, ख़त्म तो हो ही चुके हैं, फिर ये मेरे को आका मानेंगे और एक ही आका रहेगा। तो झगड़ा इन सब में आका बनने का है। चाहे कोई हंस के कहे, चाहे कोई रोके कहे, चाहे कोई मने करे या कोई कोई इसको कह भी दे, झगड़ा इसी बात का है कि सबका आका मैं रहूँगा। इसलिए इन्हें इस बात से कोई मतलब नहीं है कि ये जो हर शहर में इन्होंने बीस बीस टुकड़े लोगों के कर दिए, हर गांव में बीस बीस टुकड़े कर दिए, और एक ही शहर में एक ही दिन तीन तीन रैलियां होती हैं, एक ही आदमी के ऊपर, एक ही मान्यवर के ऊपर, एक ही तरह के, और अलग अलग लोग आते हैं और अपने आकाओं की जय जयकार करते हैं और रैली मनाते हैं महापुरुष की। दरअसल वो महापुरुष का कत्ल करते हैं, महापुरुष की आइडियोलॉजी को नहीं मानते। इसलिए महापुरुष की आइडियोलॉजी को नहीं मानना महापुरुष का कत्ल करना है। काम अपना कर रहे हैं और जयंती महापुरुष की मना रहे हैं और अलग अलग मना रहे हैं। कितना रोता होगा वो महापुरुष का सच्चा अनुयायी ये देखकर कि कैसे मूर्ख लोग हैं। महापुरुष ने सबको इकट्ठा किया और ये सबको अलग अलग करके खुशियां मना रहे हैं और एक दूसरे से लड़ रहे हैं। तेरी रैली से मेरी रैली ज़्यादा बड़ी, तेरे लोगों के जमवाड़े से मेरा जमवाड़ा ज़्यादा बड़ा। अरे मूर्ख हो, ये सारे जमवाड़े ही समाज के जमवाड़े हैं, ये सारे जमवाड़े समण समाज के हैं। इनको तोड़ के कौन सी डिग्री ले रहे हो, इनको तोड़ के कौन सा अभिमान कर रहे हो? क्योंकि ये मूर्ख लोग हैं, ये भक्त लोग हैं, इसलिए आप सावधान हो जाइए। ये जो इतने सारे अधिवेशन हो चुके हैं, इनसे थोड़ा सा लाभ हुआ है मगर नुकसान ज़्यादा हुआ है। थोड़ा सा लाभ क्या हुआ है, आप तक एक विचारधारा पहुंची है। हालांकि उस विचारधारा में दुश्मन की पहचान ज़्यादा कराई है और दोस्त की पहचान तो कभी कराई नहीं, क्योंकि अगर दोस्त की पहचान कराई होती तो इनको सबसे मिलना पड़ता। फिर आप इनसे पूछ लेते, अरे भाई जब सबको दोस्त कहते हो या दोस्त बताते हो, ये भी हमारा दोस्त है, ये भी हमारा दोस्त है, तो अलग अलग क्यों हो? तो इस प्रश्न का सामना ना करना पड़े इसलिए कभी दोस्त की पहचान नहीं कराई, हमेशा दुश्मन की पहचान कराई और सारी ताकत दुश्मन को दे दी। क्योंकि कहते हैं कि अगर शैतान को याद करोगे तो शैतान हाजिर, और जितना शैतान को याद करोगे उतना शैतान बड़ा हो जाता है। ऐसे ही जितना दुश्मन को पहचान कराओगे और जितना उसका शोर मचाएंगे, दुश्मन उतना ही ताकतवर हो जाता है, और हो गया। और दोस्त की पहचान नहीं कराई, क्योंकि दोस्त की पहचान कराने में तो पोल खुल जाएगी, भाई सारे ही लोग जो टूटे हुए लोग हैं वो तो सारे दोस्त हैं। तो क्या कर रहे हैं, हमको लगातार लगातार तोड़ रहे हैं। तो इलाज क्या करें इनका? इनका इलाज यह है कि इनके अधिवेशन में मत जाइए, क्योंकि अधिवेशन से जाने से सारे के सारे जितने भी अधिकार थे संविधान में वो चले गए। और ये लोग हर बार नया एजेंडा, हर बार नया एजेंडा ले आते हैं। आजकल नया काम चल रहा है, संविधान को बचाना है।
संविधान तो क्या बचेगा, उससे पहले था आरक्षण को बचाना है, तो आरक्षण तो क्या बचा और क्या बचेगा। तो उससे पहले कहते थे कि हमारा शोषण हो रहा है, हमें राजसत्ता लेनी है, सारे राजसत्ता चाबी है, ले ली चाबी, ताला खोल लिया, उससे क्या हो गया। ये सारी बातें आपके सामने हैं कि हम जैसे जैसे ये अधिवेशन और जैसे जैसे ये लाखों संगठन इस काम कर रहे हैं, हमारा पैसा बर्बाद जाता है, हमारी ताकत बर्बाद जाती है। चलो पैसा और ताकत बर्बाद जाए कोई बात नहीं, मगर अधिकार सारे चले गए और बच्चे खतरे में आ गए। बच्चों को करने के लिए अब कुछ नहीं है, बच्चों की पढ़ाई खत्म हो गई है, पैसा बहुत महंगा हो गया है, पढ़ाई बहुत महंगी हो गई है, नौकरियां जा चुकी हैं, वो ये बचा नहीं पाए, नई नौकरियां ले नहीं पाए, जो प्राइवेट सेक्टर था वो बढ़ गया, सरकारी सेक्टर ख़त्म हो गया, सारी कंपनियां बिक गईं जो सरकार की थी। और ऊपर से दिक्कत ये है कि हमारे पास ना ज़मीन है, ना जायदाद है, ना हमारे पास इंडस्ट्री है, ना फैक्ट्री है, कुछ हमारे पास है नहीं। तो करेंगे क्या, तो खाएंगे क्या। अभी मौका है थोड़ा बचने का, तो इन अधिवेशन में मत जाइए। टिकट अगर आपने रिजर्व करा भी लिया है तो इस बार मत जाइए और अगली बार भी मत जाइए। उससे क्या होगा? उससे होगा ये कि जब इनके अधिवेशन में लोग नहीं जाएंगे तो इनका मनोबल टूटेगा, जो इनके आका हैं, जो इनके काका हैं, जो इनके भक्त हैं, तो वो सोचने पर मजबूर होंगे कि लोग क्यों नहीं आ रहे हैं। तो इनकी हिम्मत टूटेगी, तो ये एक साथ इकट्ठा होने का सोचेंगे, फिर ये एक साथ इकट्ठे होंगे। जब ये एक साथ इकट्ठे होंगे तो हमारा काम जो सत्तर साल में नहीं हुआ है वो हो जाएगा। एक साथ इकट्ठे होने से बात बन जाएगी। और अगर आप चले गए अधिवेशन में तो इनकी हिम्मत बढ़ जाएगी, इनको पैसा मिल जाएगा, इनको लगेगा कि अगर हम जमे रहे तो लोगों तो आते हैं, आते हैं हमारे पास, उनको आना पड़ेगा, तो हम ही लंबी लकीर खींचेंगे, तो हम ही राज करेंगे, तो हम ही सब कुछ करेंगे। अरे भाई, राज करने की लड़ाई नहीं है, कर लेना राज जिसको करना है, अभी तो जान बचाने की लड़ाई है। ये अपने राज के लिए लड़ रहे हैं और हम अपनी जान बचाने के लिए लड़ रहे हैं, तो हमारा बचना ज़्यादा ज़रूरी है। इनका राज बचे ना बचे ये जाने। तो हमें अपने आप को बचाने के लिए, इनको सबक सिखाने के लिए इनकी रसद काटनी होगी, इनको पैसा देना बंद करना होगा। और किसी व्यक्ति ने अगर रिजर्वेशन करा भी लिया है तो इनके अधिवेशन में ना जाए, घूम फिर के आ जाए और अधिवेशन में ना बैठे। और फिर भी अधिवेशन में जाए तो वहाँ जाके एक सवाल करे बार बार, आप सबका जब एक ही पिता में है, जब आप सबकी एक ही आइडियोलॉजी है, जब आप सब अंबेडकर का फोटो लगाते हैं, जब आप सब ज्योतिबा फुले का फोटो लगाते हैं, फुले साहू अंबेडकर की बात करते हैं, तो ये अधिवेशन अलग-अलग क्यों?
ये लाखों करोड़ों रुपया अलग अलग क्यों बर्बाद किया जाता है जब इसका फायदा ही कुछ नहीं है? एक साथ आने में परेशानी क्या? कौन से तुम्हारे रिजर्व बैंक of India में बैंक खुले पड़े हैं कि तुम्हारे बैंक बंद हो जाएंगे अगर एक साथ आ जाओगे? कौन सा देश के तुम प्रधानमंत्री हो जो एक साथ आने में तुम्हारी प्रधानमंत्री की सीट चली जाएगी? कौन से प्रदेश के तुम मुख्यमंत्री हो जो तुम्हारा मुख्यमंत्रीपन घट जाएगा? कौन से तुम फैक्ट्री और इंडस्ट्री के मालिक हो तुम्हारी इंडस्ट्री और फैक्ट्री बंद हो जाएगी? कौन से तुम्हारे व्यापार और कल कारखाने चल रहे हैं? कौन से तुम जमींदार हो जो तुम्हारी जमीन चली जाएगी? क्या वैल्यू है तुम्हारी? इसलिए इनको बार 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 ये बात बतानी पड़ेगी और इनके अधिवेशन के लिए ना, अधिवेशन में नहीं जाना। अगर आप इनके अधिवेशन में जाएंगे, इनको पैसा देंगे, तो फिर कभी भी ये इकट्ठे नहीं होंगे, और अगर ये इकट्ठे नहीं होंगे तो आप बचेंगे नहीं। ज़्यादा समय आपके पास नहीं है, इसलिए आवाज़ खोलिए। आवाज़ जिसको ये दुश्मन कहते हैं वो आपका दुश्मन नहीं है। जो ये लाखों टुकड़ों में, हजारों टुकड़ों में अलग अलग संगठन अलग अधिवेशन करते हैं, ये दुश्मन है असली। इनको आप पहचान लीजिए। बाबा साहब अंबेडकर ने कभी नहीं कहा था कि अलग अलग संगठन बनाने हैं। ये बाबा साहब की हत्या और बाबा साहब का कत्ल है, उनके विचारों का कत्ल है। ज्योतिबा फुले ने कब कहा था कि अलग अलग संगठन बनाना? बाबा साहब ने कब कहा था? कब बुद्ध ने बहुत सारे संघ बनाए? कौन से महापुरुष ने संगतियां अलग अलग कराई? कहाँ संगत अलग अलग बैठती थी? कोई एक उदाहरण तो हो। इसलिए इनके झांसे में मत आइए, अपनी अक्ल खोलिए, ओपन your mind, अपने मन को खोलिए, अपनी समझ को खोलिए और इनके अधिवेशनों को स्ट्रेट फॉरवर्ड ना कर दीजिए और कह दीजिए कि हमसे we the people ने मना किया हुआ है कि एक भी पैसा नहीं देना है, इकट्ठे होने के लिए पैसे की आवश्यकता नहीं है और हमें अधिवेशन की आवश्यकता नहीं है। अधिवेशन में क्या करोगे, कुछ बोल के बताओगे तो वीडियो भेज देना, हम सुन लेंगे, मगर अभी तो हमें वो वीडियो चाहिए जिसमें ये मैसेज हो कि सारे के सारे संगठन एक हो गए हैं, सामाजिक एक हो गए हैं, धार्मिक सारे एक हो गए हैं, सरकारी कर्मचारियों के एक हो गए हैं, राजनीतिक लोगों के एक हो गए हैं, लड़कों के दलबल के एक हो गए हैं, जो आर्थिक संगठन है वो एक हो गए हैं, जो महिलाओं के हजारों चल रहे हैं वो एक हो गए हैं, जो जितने मजदूरों के हैं वो एक हो गए हैं। हमको सब एक चाहिए, तब हम पैसा देंगे। पैसा देने के लिए मनाही नहीं है, मगर तब तक नहीं देंगे जब तक आप इकट्ठे नहीं हो जाओ, चाहे आप कुछ भी कर लो। ऐसा आपको इन लोगों को बोलना है तो आपकी जान बच जाएगी, तो हमारे बच्चे बच जाएंगे। धन्यवाद।
Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.